ध्यान रखिए बेटा, एक चीज ध्यान रखें सब लोग, एक चीज ध्यान रखें, ये बात मम्मी पापा भी बोलते हैं, मैं फिर बोल रहा हूं, उनकी बात मेरे मुंह से दोबारा से सुन लो क्या बोलना चाह रहा हूं कि यह जो आपकी जिंदगी के दो साल हैं, इलेवेंथ और twelfth, it will be a turning point of your life. यानी यह दो साल काफी हद तक ये डिसाइड करेंगे कि आने वाले साठ सालों में आप कैसे रहने वाले हैं, कैसे जीने वाले हैं, कैसी लिविंग होगी आपकी, किस तरह की जिंदगी होगी आपकी, ये सब कुछ इन दो सालों के ऊपर निर्भर करता है। तो एक चीज ध्यान से, एक चीज ध्यान रखें कि यह दो साल हम किसी भी तरह का, हम किसी भी तरीके से लापरवाही नहीं कर सकते। यानी हर वक्त हर पल आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उस वक्त को बर्बाद ना करें। अगर मान लीजिए बीच में कभी खाली वक्त बचता, आपका पढ़ने का मन नहीं करता, तो एक आइडिया देता हूं, अगर सर मेरा मन नहीं कर रहा आज पढ़ने का, तो बेटा उस वक्त सो जाओ, ज्यादा अच्छा है, उस वक्त सो जाओ। अगर आप उस वक्त सो गए तो रात को डेफिनेटली आपको नींद नहीं आएगी और फिर आप शायद उस समय पढ़ लोगे। तो अगर आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा, इसका मतलब ये नहीं कि चलो बाहर घूमने चले गए, साइकिल उठाई या फिर अपनी स्कूटी उठाई और बाहर निकल गए सड़कों पे घूमने के लिए, चलो देख के आते हैं बाहर कैसा मौसम है। नहीं, आप उससे बेटर है थोड़ी देर सो जाओ, रिलैक्स कर लो, क्योंकि जब आप दो घंटा सोगे तो रात को वो तीन घंटा के रूप में वापस मिल जाएगा। तो अगर कभी पढ़ने का मन ना करे तो you can sleep for some time. और एक चीज और, कई लोग कहते हैं सर जब हम थोड़ा रिलैक्स करते हैं तो गाने सुन लेते हैं, गाने सुनकर हम रिलैक्स होते हैं। मेरे ख्याल से, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, जरूरी नहीं सही भी हो, मेरे ख्याल से सबसे अच्छा, सबसे अच्छा जो माइंड का रिलैक्सेशन है वो है स्लीप। उससे अच्छा रिलैक्सेशन नहीं होता। ध्यान याद करो, देखो कि जब कोई इंसान मेंटली पागल हो जाता है तो उसे गाने नहीं सुनाते कि बेटा रिलैक्स हो जाएगा ये पागल, नहीं, उसको सीधा सीधा इंजेक्शन लगाकर क्या कर देते हैं, सुला देते हैं। क्योंकि सुलाने से, सोने से सबसे ज्यादा मेंटल रिलीफ मिलता है दुनिया में। तो अगर आपका कभी, अगर इसका मतलब ये नहीं कि सर अब तो हम दस घंटा सोएंगे, आपने बोल दिया सोना को, मैंने ये नहीं बोला। मैंने क्या बोला, अगर कभी आपका पढ़ने का मन नहीं कर रहा और आप ऊल जलूल काम में अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो तो उस वक्त टाइम को बर्बाद मत करो, थोड़ी देर सो जाओ। अगर आप दिन में एक घंटा सोए तो वह दो घंटे के रूप में रात को आपको वापस मिल जाएंगे और आप उस वक्त पढ़ाई कर सकते हैं। और एक चीज और, बीच में शॉर्ट नैप जरूर ले लो, बीच में शॉर्ट नैप ले लो कभी कभी। खाना खाया पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट का शॉर्ट नैप, ये नहीं कि खाना खाया और सो गया बस, आप तो उठेंगे भाई साहब छह बजे उठेंगे सर अब तो हम, नहीं भाई ऐसा नहीं करना है। पंद्रह मिनट का पावर नैप जो हमने थ्री इडियट में देखा था ना, that really works. अगर आप पंद्रह बीस मिनट का पावर नैप लेंगे तो आपका माइंड रिफ्रेश हो जाएगा, और माइंड रिफ्रेश होगा तो आपको बेटर पढ़ने का मूड भी करेगा। तो आप चाहें तो दोपहर के खाने के बाद अगर थोड़ा सा भी समय मिलता है तो ज्यादा नहीं, पंद्रह या बीस मिनट का पावर नैप ले लें, पंद्रह या बीस मिनट का बस, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो कभी भी आपका पढ़ने का मन ना करे, पढ़ने का मन ना करे तो टेक अ नैप, बेटर रहेगा rather than wasting your time.